नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक और नए और इंट्रस्टिंग वीडियो में दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोलकात्ता नाइट राइडर्स कौन से चार विदेशी खिलाडियों को खिला सकती है IPL 2018 में अगर आपको जानना है तो यह वीडिय वीडियो को सुरू से लेके लास्त पूरा देखिए लेकिन दोस्तो वीडियो में आगे वढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना दोस्तो सबसे पहला खिलाडी उसका नाम है क्रिस लिन जिहां दोस्तो 90% चांस है कि जो क क्रिसलीन है वो स्टार्टिंग के IPL के मैचेस से खेलेंगे अगर दोस्तों मान लीजिए क्रिसलीन नहीं खेलते हैं तो उस्तों उनकी जगह पे जो है वो कैमरोन डेलपोर्ट को खिला सकते हैं लेकिन दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि जो क्रिसलीन है वो स्टार्टिंग के IP के बाद वापस आ रहा है मैज विनर ऑल राउंडर है बहुत ही अच्छी गिंदबाजी कराते है और बैटिंग तो इनकी बहुत ही लाजवाब है दोस्तों क्रिसलीन थे नंबर वन खिलाडी और नंबर टू खिलाडी है उसका नाम है आंद्रे रसल दोस्तों बात करते हैं ती सुलीन नराइन की जोड़ी हम सब को फिर से आई प्यल में कहर बरसाते हुए नजर आ सकती है तो दोस्तों क्रिसलीन अंद्रे रसल और सुलीन नराइन होंगे तीन विदेसी खिलाडी दोस्तों बात करते हैं चौथे विदेसी खिलाडी की तो उसका नाम है मिचल स्टार्क बहुत बड़ा नाम है ये मिचल स्टार्क बहुती तेज गिंदबाजी कराते है दोस्तों कोलकत्ता ने जो चार विदेशी खिलाडी खरीदे है सुलीन, नरायन, क्रिस लिन, अंद्रे रसल और मिचल स्टार्क दोस्तों ये चारो जो फॉरिनर खिलाडी है अपने आप मैच व क्रिस लिन नहीं खेलते है स्टारिंग के मैचिस में दोस्तों उनके बदले जोका मुप्र नो चैने मिचल जैसे नाम है लेकिन मिचल जांस्न है घिंदबाज है और केम रॉन ते ल 알不好 बहतरिन बल्लेबाज हैक। दोस्तों मेरे इसाब से तो चार विदेशी खिलाडी यही हूंगे क्रिस लेन अंदरे रसल सुलीन नरायन और मिचल स्टार दोस्तों आपको क्या लगता है कौन से होंगे चार विदेशी खिलाडी अपने विचार बताओ निचे कमेंट करके फिलाल के इस वीडियो में इतना ह वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिए कुलकत्ता के फैन हो जरूर सेर कीजिए सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर लीजिए तब तक के लिए हसते रहें मुश्कुराते रहें और क्रिकेट खेलते रहें